वल्कम बैक टू माई चैनल वन्स अगेंट फ्रेंड स्वागत है आपका मेरे चैनल में एक बार फिट से तो फ्रेंड जैसे कि हम उत्राखंड वन लाइनर की सिरी चला रहे हैं तो आज हमारा ये पार्ट फोर है इसे पहले अगर आपने तीनों पार्ट नहीं देखें तो प् पहला वन लाइनर कोशन है इस बार पर्थम कुली एजेंसी के जो संस्थापक थे आप देख सकते हैं ठाकुर जोति सिंग नेगी 1908 में थे यानि की 1908 में थे ठीक है उसका रावा गड़वाल में कांग्रेस कमेटी की जो संस्थापक थे आप देख सकते हैं बैरिस्टर बहुत ही इंपोर्टेंट कोशन है अक्सर ये आता है ठीक है आगे पड़ते हैं गड़वाल में सलक यातयात का सुभारम कब हुआ था बहुत ही अच्छा कोशन है बाइस फर्वरी 1944 में उसके आगे कांग्रेस की सदस्ता गरहन करने वाले प्रथम गड़वाली कों थे 1915 मे सकला नंद डोवाल ठीक है आगे पड़ते हैं क्वेशन नंबर नेक्स है कि बीर्चन सिंग गड़वाली की पत्नी का क्या नाम था भागिरती देवी तो बीर्चन सिंग गड़वाली बहुत फेमस है ठीक है उसके लावा गड़वाल में माक्सवाजी कमिशन पार्टी की स् से लेडेट जो यहांपर वन लाइनर आते हैं बहुत इंपोर्चन आते हैं यहांपर आप देख सकते हैं उत्राखन राज को आठ भौगलिक छेहरों में बाता गया है के बारे में डिटे opioid में इस हम जो हमारी उत्राखन वन लाइनर स्रीज्ड हिस बारे में बात करेंगे त अगले जो भाग आता है तराई छेतर आता है यहां पर आप देख सकते हैं जिसकी दो चोड़ाई है लगबग 20 से लेकर 30 किलो मीटर के आसपास है इसमें आपके हरिद्वार में गंगा के मैदान और पौडी गड़वाल जो है उत्तर साइड में आ जाता है इस तरह से और दक् आजपूर, काशिपूर, खटीमा जहां से हमारे चीफ मिनिस्टर जी भी है रुद्रपूर, पाताल तोड कोई भी इसी में आते हैं यानि कि जो तराई छेतर है इसमें आपके यह वाले एरियास आते हैं अब इसमें एक और भी आता है आप देख सकते हैं हरियाना, पश्च सिम मंगाल की जो है मैक्सिमम जो है यहाँ पर पाए जाएंगी जो आबादी है लाइक क्योंकि यहाँ पर सिटकूल एरिया है हरिद्वार और यहाँ पर उधम सिंग में तो यहाँ पर काफी बाहरी लोग आयो है in spite of other districts के यानि की उत्रकहन से ठीक है आगे परते हैं नेक्स में 10 से लेकर 12 कि जो चोड़ी पटी के छेत्र को भाबर करते है यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं इस पहाड़ियों को सिवालिक छेत्र कहा जाता है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट के तरफ यहने कि जो नेक्स्ट हमारे MCQs हैं यहाँ पर वन लाइनर है इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो लाइक कॉमेंट हैं सब्सक्राइब जरूर करें बाग के आप मैं टेलिग्राम पर जोड़ सकते हैं इस वन लाइनर की जो चौथी पार्ट है इसमें जितने भी आपको कोईशने दिखाए जाए रहे हैं पूरी PDF आपको डाउनलोड मिल जाए कि डिस्क्रिशन बॉक्स में चीक हैं आगे पड़ते हैं कि इसे हुआ है हिमालय या हिमालय का पाद प्रदेश भी कहते हैं इसे मैनाक भी कहा जाता है ठीक है आप फिर कहते हैं और इसके जो दक्षिन में आप देख सकते हैं देहरादून, टेडी गड़वाल, अलमोडा और चंपाउत के डिस्टिक्स आपको जो है मिलेंगे इसी तरह से बद्यवर्ती भाग में आपको नैनिताल और पौड़ी यहां पर मिलेंगे और इसकी जो औससच चोड़ाई है लग आप देख सकते हैं बहुत इंट्रेस्टिंग है 700 से लेकर 1200 मीटर के बीच में है यह बहुत अच्छा इंट्रेस्टिंग पॉइंट है इसको आप नोट जरूर कर लें क्योंकि अक्सर एक्जाम में इस तरह की टेड़े मिड़े कोशन आते हैं हिमालय का सबसे नमिंतम भाग जुकि इसमें जिवास ने बहुत अधिन मात्रा में मैं मिलते हैं और प्रेटिकों के लिए जियादा प्रेटन का केंडर केंडर रहता है और लकडियों में जो सब से यहां पर पाई जाती है मात्रा उद्योगों के विकास्तु सिसम बुरांस और सॉल से पाई जाता है बुरांस के बारे में हमने अल्लेडी हमारे जो वान लाइनर के पार्ट वान में भी हमने आपको पताया है डिटेल से जरूर देखें और सॉल तो बहुत ही फेमर्स है यह तो मुलना उत्राखंड में अकसर पाया जाता है ठीक है अब बात आते हैं पांचों में छेतर है यहां पर आपके सिवालिक और मध्य हमाले के बीच में यह पाया था ठीक इसकी चोड़ाई 24 से लेकर 32 किलोमेटर के बीच है और साड़े 300 से लेकर 750 मीड़ तर की उचाई और लगबग 75 किलोमेटर लंबा वह 24 से 32 किलोमेटर चोड़ा देरादून जो है सबसे प्रसिद्ध है तो देरादून आप इसे कैप्टेल के तौर पर भी आप कह सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं लग या मद्य हिमाली चेत राते हैं जहां पर इनकी जो हाइट है लगबग 1200 मीटर से लेकर 4500 मीटर तक है इसी दरह से यह चेत या प्रवत स्रेणी सिवालिक स्रेडियों के उत्तर तथा ब्रहत हिमाला के दक्षण में पाय जाते हैं जबकि पूर्वत्वर में इनके चमपावत पाय जाते हैं जहां से अभी हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं वो बाइपोल के लिए खड़े हुए हैं अब बात करते हैं सातोय की ठीक है यहां पर आप देख सकते हैं सातोय में प्रहत या उच्छ हिमाली छेत पाय जाते हैं या फ्रहत लगो हिमालंवाइ के उत्तर और ट्रांस हिमालाय छेतर के दक्षण में पाय जाते हैं इस दरह से सबसे उची चोटीओं वाले इस प्रवत को ब्रहत या उच्छ या आंत्री या फिर महा या मुख हिमालय भी कहा जाता है और इसमें प्राचिंद जो हमारे क्रंद प तक और जो डिस्टेंस है उसके अलावा इसमें जो उंचाई है आप देख सकते हैं 4500 से लेकर 7816 जो है नंदा देवी तक इसकी जो है डिस्टेंस है यानिकी उंचाई है तो फ्रेंस यह रही आज की वन लाइनर पार्ट फोर जहां पर हमने आपको उत्राखंट राज के यह रहते बारे में बताए आठब हमारी उन लाइने पार्ट हो फारफ के लेकर आएंगे तब तक आप c受 it in प्रैलिस्ट हम थिए वहां से आपिसके गक्रु सकते हैं चाहे तो ये इस ही है